हलो, RTO NOC के लिए कैसा अप्लिकेशन करना है देखते हैं, ये 2019 का लेटेस्ट प्रोसेस है परिवन सेवा वेबसाइट पे जाने के बाद driving license related services में जाना है यहाँ state सिलेक्ट करना है ये new page पे apply online services में काफी सारा driving license related services है उसमें services on driving license पे क्लिक करना है और यहाँ इतनी सारी services आपको मिलती है driving license related और फिर continue करना है details यहाँ आपका DL number डालना है driving license number date of birth पे driving license पे है ओ और यहाँ state जहाँ आपका driving license है ओ RTO जो आपका current RTO है और जो आपका address है उसका pin code यहाँ डालना है details डालने के बाद यहाँ go पे click करना है आपको go पे click करने के बाद next यह पेज आएगा next यहाँ आपको yes करना है driving license is mine करके yes करना है फिर यहाँ state डालना है और RTO जो current license है आपका यहाँ RTO का details दाके वापस process करना है यह next पेज आएगा जिसमें आपका mobile number दिखेगा आपका जो register number है ओ दिखेगा you can update your number here also और आप जो भी करोगे तो sms आपका application number sms नंबर पे आएगा और वापस यहाँ confirm करना है confirm करने के बाद next page यह दिखेगा यहाँ आपको issue of noc पे टिक करना है और process करना एक so many services are there बट हम इसके बारे में बाद में detail में बात करें next page पे आपको यहाँ state select करना है RTO select करना है और यहाँ reason देना है क्यों noc चाहिए अभी यहाँ कोई आपके related option नहीं है तो यह option select करके यहाँ जो reason है अभी मेरा address change हुआ है तो change of address यहाँ लिखो और यहाँ declaration टिक करना है first वाला second वाला ने और यह submit करना है submit करने के बाद next page पे जा सोरी यहाँ आपको दो बर submit करना है एक बार यहाँ confirm करना है और उसके बाद यह window आएगा यहाँ टिक करके फिर यहाँ submit करना next page पे यह acknowledgement receipt आएगा और यहाँ आपको print लेना है तो ले सकते या next page पे जाना है या next करके details आपको चेक करना है सब आपके आपका नाम date, driving license, number और नेक्स्ट यह पे जाएगा यहाँ आपको चेक करना है details और यहाँ आपको application का status दिखेगा आपका application complete हुआ है बस आपको documents upload करने है और payment करना है और documents upload करने के लिए यहाँ टिक करना है radio button और process करना है next page पे application number चेक करना है date of birth डालना है और यह सब details देके upload document वाला page आएगा यहाँ ok करना है और यहाँ से आपको document select करना है driving license select करना है proof में भी driving license लिकना है यहाँ अपलोड करना है आपको PDF format में यहाँ formats दिए हुए है और upload होने के बाद यहाँ confirm करना है और confirm होने के बाद यहाँ से next करके next page पे जाना है so next page पे आपको इस तरह document saved दिखेगा status इसका green रहेगा और यहां से next करना है next page पे number one number two now completed अभी बस fee payment आपको करना है और fee payment बस 20 rupees आपको एनोसे के लिए pay करना है वो आप online भी कर सकते हो या door page window पे जाके भी pay कर सकते हो better है online pay करो और उसका receipt print out निकालके लेके जाओ फिर इसको तीन number के लिए सिलेक करके process करना है आप यह payment वाले page पे आओगे cpr 20 rupees नोसी के लिए आपको pay करना है यहां से आपको bank सिलेक करना है sbi direct okay यहां captcha fill करके पेन आओ पे क्लिक करना है next page पे details चेक करके यहां I agree पे क्लिक करके process for payment पे क्लिक करना और next page पे debit card internet banking सिलेक करके यहां से payment करना है बस 4 पेसे आपको GST चारज लगेगा यहां पेन आओ करना है payment success होने के बाद यह window दिखेगा और यहां क्लिक here for print प्रिंट रिसिप्ट के लिए आपको यहां क्लिक करना है नेक्स पेच पे यह रेडियो बटन क्लिक करके यहां क्यापचा डालके प्रिंट रिसिप्ट करके प्रिंट रिसिप्ट करने के बाद आप इसे सेव कर सकते हो और उपन कर सकते हो इस तरह की रिसिप्ट आपको कि यह recept और जो documents आपने upload किये है यह और application form लेके आपको RTO में जाके submit करना है पाच दिन में आपको NOC मिल जाएगे Thank you